सनी दियोल की चूप फिलम को लेकर लोगों में बहुत ज़्यादा क्रेज देखने को मिला है चूप फिलम फ्लॉप है या हिट इस बात को लेकर लोगों में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है तो दोस्तो आज हम आपकी यही कन्फ्यूजन दूर करने वाले हैं प्लीज दोस्तों आप वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा किसी भी फिल्म को फ्लॉप या हिट का दर्जा कब दिया जाता है कोई भी फिल्म अपनी बजट से दो गुना तीन गुना या चार गुना कमाई कर ले तो उस फिल्म को हिट सूपर हिट या ब्लॉग बास्टर मा अगर अपने बजट से कम कमाई करे तो उस फिल्म को फ्लॉप माना जाता है दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि विक्रम वेधा को इस शुकरवार को रिलीज कर दिया गया है विक्रम वेधा मूवी का ओपनिंग डे काफी अच्छा माना गया है लेकिन क्या ये फिल् विक्रम वेधा ने अपने ओपनिंग डे पर 10 से 11 करोड रुपे कमा लिये हैं और इस फिल्म के दूसरे दिन की कमाई भी इसी के लगभग में हैं और आप लोगों को लगता होगा कि पहले दिन ही विक्रम वेधा ने सनी देवल की फिल्म चुप को हरा दिया है लेकिन दोस् की बात करें तो इस फिल्म ने 16 करोड असी लाक रुपे कमाई हैं अगर इस कोलेक्शन में वर्ल्ड वाइड को भी एड कर दिया जाए तो इस फिल्म ने लगभग 20 से 22 करोड रुपे कमा लिये हैं बात करें विक्रम वेधा के दो दिन के कोलेक्शन की तो इस फिल्म ने और उन्सी फिल्म फ्लॉप टो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि चुप फिलम का बजट लगभग 10 रोड़ ए था बात करें तो फिलम नले अपने पहले दिन पर 3 करोड़ रुपए कमाये थे चूप फिलम ने अपनी बजट का 30% हिस्सा अपने पहले दिन ही कमा लिया था बात करें चूप फिलम के दो दिन की कमाई की तो इसने 5 करोड रुपे दो दिन में कमा लिये थे यानि कि अपनी लागत का 50% वहीं बात करें विक्रम वेधा के दो दिन के कोलेक्शन की तो इस फिलम ने अपने दो दिन में 22 करोड रुपे कमाए है विक्रम वेधा फिलम के बजट की बात करें तो इसका बजट लगभग 175 करोड रुपे है यानि कि इस फिलम ने अपनी बजट का 15% हिस्सा ही दो दिन में कमाने में कामयाब हो पाई है इन बातों से क्लियर हो जाता है कि चूप फिलम विक्रम वेधा से कही जादा आगे है भले ही विक्रम वेधा ने दो दिन में 22-23 करोर रुपे की कमाई कर ली हो लेकिन फिर भी चूप फिलम के आगे फ्लॉप ही है दोस्तो आप लोगों को हमारी ये जानकारी कैसी लगी है अगर आप लोगों को हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्काइब करें और वीडियो को शेयर करें